वीडियो शुरू करने से पहले एक प्यारी सी मोटिवेशनल शायरी आप सभी के लिए। तूफानों की हमें फिक्र नहीं, रास्ते हम खुद बनाते हैं। तूफानों की हमें फिक्र नहीं, रास्ते हम खुद बनाते हैं। खुद पर बस यकीन है इतना कि मंजिल को अपने पास बुलाते हैं, मंजिल को अपने पास बुलाते हैं। जी हाँ, इस मोटिवेशनल शायरी के साथ आज की यह वीडियो शुरू करने जा रहे हैं। जैसा कि आप सभी को यहाँ पर दिख रहा है UP board exam 2024। अब आपके गिने चुने दिन ही आपको आपके पास हैं और यहाँ पर मैं ये वीडियो किनके लिए लेकर आया हूँ, कमज़ोर छात्रों के लिए। जी हाँ, जो बेहद कमज़ोर हैं और board exam को लेकर डरे हुए हैं, उनके लिए वीडियो काफ़ी खास होने जा रही है। अगर उनके पास 4-5 मिनट का समय है तो पूरा समय देख कर देकर जो है वीडियो देखें। मैं गारंटी तो नहीं, लेकिन आपको पूरा विश्वास दिला रहा हूं कि आपके 20 से 30% जो है अंक इस वीडियो के बाद जरूर बढ़ने वाले हैं। इसलिए वीडियो को शुरू से अंत तक जरूर देखो और अच्छा लगे तब लाइक करना और उसके बाद शेयर करना। देखो बच्चों, हमने यहाँ हेडिंग डाला है कमजोर छात्रों के लिए पास होने के 3 रास्ते बचे हैं। जो छात्र बेहद कमजोर हैं उनके लिए पास होने के कितने रास्ते बचे हैं? केवल 3 रास्ते बचे हैं। अब वो 3 रास्ते कौन से ऐसे हैं कि अगर वो उनको उनको अपना लेते हैं तो इस board exam में वह भी पास हो जाएंगे और ना केवल पास होंगे बल्कि बहुत अच्छे अंक से पास होंगे। बचे हुए समय में जितना भी आपके पास समय है, 20 दिन, अगर 20 दिन पहले देख रहे हो तो 20 दिन का समय, 10 दिन पहले देख रहे हो तो 10 दिन का समय, यानी जितने भी बचे हुए समय के पहले आप यहाँ पर देख रहे हो उन सब के लिए पास होने के कितने रास्ते हैं? 3 रास्ते हैं। और तीसरा रास्ता तो काफ़ी कारगर है बच्चों, ध्यान दीजिए। तो तीनों रास्ते क्या हैं? रास्ते बताने से पहले मैं आपको एक एग्जाम फार्मूला भी बताऊंगा। इस फार्मूले से अगर आप चलेंगे तो मुझे लगता है कि आपको बहुत ज़्यादा मतलब कि मज़ा आ जाएगा। इसके अतिरिक्त जो 3 रास्ते हैं उसके अतिरिक्त क्या होगा, एक एग्जाम फार्मूला जिसका नाम है चिंपुली। अब आपका ये शब्द ही इतना अजीब है कि आपके मन में एक सवाल आ रहा होगा कि चिंपुली क्या है, तो चिंपुली का अर्थ भी समझाएंगे। पहले उन 3 रास्तों पर हम यहाँ पर आ जाते हैं। जैसा कि आपको यहाँ पर दिख रहा है 3 रास्ते, important questions, one model paper daily and अच्छी लिखावट। देखिए बच्चों, अब आपके पास पूरा टॉपिक और हेडिंग पढ़ने का समय नहीं है, अब आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस पढ़ने होंगे। इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस कैसे आपको मिलेगा? जो आपने विद्या या क्वेश्चन बैंक खरीद रखा है उसमें मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो हैं उनको आप पढ़ना स्टार्ट कर दीजिए। ज़्यादा से ज़्यादा जितना टाइम मिले उतना पढ़िए और वन मॉडल पेपर डेली कोशिश करिए। किसी भी जो पहले पेपर हैं, जिन जो पेपर जो सब्जेक्ट के पेपर पहले हैं उनका वन मॉडल पेपर डेली लिखना आप स्टार्ट कर दीजिए, मतलब हल करना।
कहोगे सर हमको तो कुछ आता ही नहीं और आप यहाँ पर बता रहे हैं कि एक मॉडल पेपर डेली सॉल्व करो। तो एक बात ध्यान दो बच्चों, अगर आप एक मॉडल पेपर को सॉल्व करते समय आपको बहुत सारी दिक्कत होगी क्योंकि आपको कुछ आता ही नहीं, तो आप उसको कम से कम 5 दिन 6 दिन लेकर सॉल्व करिए। और फिर मैं बार बार बोल रहा हूं कि जैसे ही वो पे, पेपर सॉल्व हो फिर से उसी को जो है रिपीट करो। अब 5-6 दिन के बजाय आपका 4-5 घंटे लगेगा, 6 घंटे लगेगा उसको सॉल्व करने में। फिर से एक बार रिपीट कर दो, तब दूसरा मॉडल पेपर हल करो। अगर ऐसा करोगे तो निश्चित तौर पर आपको बहुत बड़ी सफलता मिलने वाली है इस board exam में। तीसरी सबसे मतलब कि तीसरा जो आखिरी रास्ता है, अच्छी लिखावट। देखिए लिखावट बहुत मैटर करता है आपके board exam में आपको पास कराने के लिए। कहोगे हमारी तो राइटिंग ही अच्छी नहीं है, बहुत खराब राइटिंग है, कोई बात नहीं है, जैसी है वो तो है ना। उसके लिए आप क्या करेंगे, आपको ये करना होगा कि आप हेडिंग काली पेन से और नीली पेन से जो है अपने उत्तर को लिखिए और थोड़ा सा कोशिश करिए कि उत्तर में जो है काट पीट ना रहे। राइटिंग कितनी भी गंदी रहे चलेगा, लेकिन काट पीट ना रहे। अगर साफ साफ राइटिंग रहेगी तो एग्जामिनर आपको उसका अंक जरूर देगा। तो ध्यान दीजिए क्या तीन रास्ते थे, important question, one model paper daily और अच्छी लिखावट। इसके अतिरिक्त एग्जाम फार्मूला हमारे पास है। एग्जाम फार्मूला का नाम है चिंपुली। अब चिंपुली का अर्थ क्या होता है, देखिए अगर चिंपुली लगा देंगे तो निश्चित तौर पर मजा आ जाएगा। तो चिंपुली में देखिए तीनों शब्दों का अर्थ मैंने यहां लिखा है। चिन्ह माने चिंतन, पु माने पुनरावृत्ति और ली माने लिखना। चिंतन मतलब जो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आप पढ़ेंगे उनका चिंतन करिए, यानी जब खाली रहिए तो उनके बारे में उसको सोचिए, कोशिश करिए कि अब बिना कॉपी के बिना कलम के आप जो है उन सारे प्रश्नों के उत्तर जो है दिमाग में आप लाकर जो है उत्तर एक बार आप बोल सकें, ऐसा कोशिश करिए। पुनरावृत्ति, बार बार उन क्वेश्चनों को रिपीट करिए, लगाइए और लिखना मतलब उसको लिख लिख कर प्रैक्टिस करिए। जो भी आप चिंतित करिए, चिंतन करेंगे, पुनरावृत्ति करेंगे, उसको लिख लिख कर प्रैक्टिस करेंगे तो भी आपको काफ़ी कारगर फायदा होने वाला है। अगर आप ऐसे और वीडियोस चाहते हैं तो आप वीडियो में कमेंट करें। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much. जय हिंद, वंदे मातरम।